Good morning dear students. बेटा आज हम डिस्कस करने वाले हैं एनर्जी के बारे में, और पिछली क्लासेस में भी बेटा मैंने आपके साथ में एनर्जी का डिस्कशन किया था। उसको मैं आप लोगों को एक मिनट आपको बता देता हूँ कि बेसिकली मैंने आपको एनर्जी के बारे में क्या बताया था। आपको मैंने बताया था डियर स्टूडेंट्स, अगर मान लीजिए कि ये कोई मूविंग बॉडी है बेटा, क्या है ये? मूविंग बॉडी। अगर डियर स्टूडेंट्स ये मूविंग बॉडी अगर स्ट्राइक करती है किसके साथ में बेटा, एक अनदर बॉडी के साथ में स्ट्राइक करती है जो एक्चुअली किसमें है बेटा, रेस्ट के अंदर है। तो डियर स्टूडेंट्स क्या होता है, जो बी वाली जो बॉडी जो होती है उसके अंदर क्या प्रोड्यूस हो जाती है बेटा, डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस होती है। इसका मतलब ये जो मूविंग जो बॉडी है वो कैपेबल है क्या करने के लिए बेटा, वर्क डन करने के लिए। तो ये जो कैपेबिलिटी है इस बॉडी की, ठीक है बेटा, क्या करने की, वर्क डन करने की, इसी एबिलिटी को डियर स्टूडेंट्स हम मेजरमेंट करते हैं उस बॉडी की किससे बेटा, एनर्जी से मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ मैंने आप लोगों को एनर्जी की कुछ करेक्टरिस्टिक्स भी बताई थी बेटा, कि जो एंटायर जो मास है, एंटायर जो मास है या मैटर है बेटा, वो क्या पजेस करता है, एनर्जी पजेस करता है। ठीक है बेटा, और जो जिस ऑब्जेक्ट के अंदर एनर्जी पजेस होती है वो डियर स्टूडेंट्स एक फोर्स एग्जर्ट कर सकता है किस पर, अनदर ऑब्जेक्ट पर। जैसे मैंने कहा था कि ये मूविंग ऑब्जेक्ट है, अगर ये किसी अनदर ऑब्जेक्ट के साथ में स्ट्राइक करेगा तो डियर स्टूडेंट्स के अंदर मोशन प्रोड्यूस करेगा। ठीक है बेटा, इट मीन्स हम ये कहेंगे कि मूविंग बॉडी बी वाली बॉडी पर क्या एग्जर्ट कर रही है, एक फोर्स एग्जर्ट कर रही है। ठीक है बेटा, तो ये चीज़ मैंने आप लोगों को बताई थी। एक मैंने आप लोगों को बताया था कि एनर्जी बेटा मैनिफेस्ट होती है, मैनिफेस्ट होती है itself in so many different form के अंदर। ठीक है बेटा, heat energy, sound energy, light energy, electrical energy, ठीक है बेटा, बहुत एनर्जी है, many kind of form of energy है बेटा। ठीक है, the amount of energy transfer, amount of energy can be transfer, measurable है बेटा। जो अमाउंट ऑफ एनर्जी बेटा ट्रांसफर होती है ना, उस वाली बॉडी को, उस एनर्जी को डियर स्टूडेंट्स, उस अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम क्या कर सकते हैं, मेजरमेंट कर सकते हैं, एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं। अब कहे सर एनर्जी कहाँ स्टोर हो रही है, जो हमारे जो इलेक्ट्रिक जो सेल जो होते हैं ना बेटा, इलेक्ट्रिक जो सेल जो होते हैं, इलेक्ट्रिक सेल है, ठीक है बेटा, और इलेक्ट्रिक क्या है बेटा, बैटरी है, ये सभी क्या है बेटा, इलेक्ट्रिकल जो बैटरी हैं, ये सभी क्या होती हैं बेटा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करती हैं। क्या करती हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को क्या करती हैं, स्टोर करती हैं। ठीक है बेटा, ये समझ में आया आप लोगों को। दूसरा, Energy neither be created not be destroy, it means energy ना तो क्रिएट हो सकती है और ना ही क्या होती है बेटा, डिस्ट्रॉयड होती है। Total energy of the universe always क्या है बेटा, कांस्टेंट है। मतलब हमारी जो एनर्जी है वो एक कंजर्वेशन को ओबे करती है, जिसका नाम है law of conservation of energy. इसको हम नेक्स्ट क्लासेस में एक्सप्लेन करेंगे। दूसरी चीज़ मैंने आप लोगों को एनर्जी के बारे में बत-, एनर्जी के बारे में यूनिट के बारे में बताया था, और मैंने आप लोगों को बताया था कि जो बेटा एनर्जी जो होती है वो मास में भी कन्वर्ट हो जाती है, और मास जो है बेटा वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। किसकी हेल्प से बेटा, E is equal to M C square की हेल्प से। तो ये बेसिकली क्या है बेटा, आइंस्टीन का मास एनर्जी रिलेशनशिप है, आइंस्टीन का मास एनर्जी रिलेशनशिप। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, यूनिट एनर्जी की वही है जो हमने सेम एज किसकी पढ़ी है बेटा, वर्क की पढ़ी है। ठीक है बेटा, अब मैं आज की क्लास में डियर स्टूडेंट्स एक डिस्कशन करने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में, आप लोग ध्यान से समझेंगे इस चीज़ को। जैसे मान लीजिए मैंने आप लोगों को ये चीज़ बताई थी ना बेटा कि मान लीजिए कि ये कोई बॉडी है बेटा, पिछली क्लासेस में भी समझाया था मैंने आपको कि मान लीजिए कोई मूविंग बॉडी है बेटा, ठीक है, अगर ये मूविंग बॉडी, अगर ये मूविंग बॉडी जिसका मास एम है और वी वेलोसिटी से अगर मूव कर रही है, अगर डियर स्टूडेंट्स ये अगर किसी अनदर ऑब्जेक्ट से अगर ये स्ट्राइक करेगी, ये ए और ये वाले बेटा बेटा बॉडी बी है और ये किसमें है, एट रेस्ट के अंदर है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये वाली जो बॉडी है जब इसके साथ मूविंग बॉडी जब इस बी वाली बॉडी के साथ में स्ट्राइक करेगी तो बी वाली बॉडी के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा बेटा, एक मोशन प्रोड्यूस होगा। क्या प्रोड्यूस होगा बेटा, मोशन प्रोड्यूस होगा। इट मीन्स ये वाली बी वाली बॉडी एक क्या ट्रेवल करेगी बेटा, डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करेगी। क्या ट्रेवल करेगी बेटा, डिस्प्लेसमेंट। ठीक है बेटा, अब देखो अगर ये वर्क डन किससे हुआ बेटा, ए वाली बॉडी से हुआ है। ए वाली बॉडी ने बी वाली बॉडी पर क्या किया बेटा, वर्क डन किया। ठीक है बेटा, तो ये जो अमाउंट ऑफ जो वर्क डन जो कैलकुलेट होगा ना बेटा, यहाँ पर amount of work done, amount of जो वर्क डन जो होगा वो डियर स्टूडेंट्स उसके पास अमाउंट ऑफ जो वर्क डन जो होगा वो बेसिकली इस मूविंग बॉडी के अंदर जो एनर्जी जो पजेस्ड है ना उसको मेजरमेंट करके देता है। और ये जो एनर्जी जो होती है ना डियर स्टूडेंट्स, इस एनर्जी को हम बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। तो ध्यान रखना है इस चीज़ को। अब जैसे मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये फ्लोइंग वाटर है, अगर मान लीजिए इस वाटर को मैं किसी हाइट से अगर मैं फॉल कर रहा हूँ बेटा, मैं वाटर को डियर स्टूडेंट्स मैं क्या कर रहा हूँ, फॉल कर रहा हूँ ग्रेट हाइट से, और फ्लोइंग वाटर ग्रेट हाइट से अगर फॉल, अगर मान लो मैं यहाँ पर कोई टरबाइन लगा दूँ, ठीक है बेटा, क्या लगा दूँ, टरबाइन। टरबाइन के अंदर इस तरीके से ब्लेड्स होते हैं। अब जैसे ये फ्लोइंग वाटर डियर स्टूडेंट्स जब ग्रेट स्पीड से जब इस पर स्ट्राइक करेगा, ठीक है बेटा, तो बेसिकली जो टरबाइन है वो क्या करेंगे बेटा, रोटेट करेंगी। क्या करेंगी, रोटेट। अगर ये टरबाइन ब्लेड, टरबाइन ब्लेड अगर डियर स्टूडेंट्स रोटेट करेंगे तो इसके साथ में अगर मान लो मैं एक साफट लगा देता हूं, ठीक है, और यहां पर मैं क्या लगा दूं बेटा, एक यहां पर मैं लगा देता हूं डियर स्टूडेंट्स, यहां पर मैंने फिटेड कर दिया एक जनरेटर। क्या लगा दिया बेटा, जनरेटर लगा दिया। तो जनरेटर क्या करेगा डियर स्टूडेंट्स, वो क्या करेगा बेटा, जनरेटर जो है वो एक एनर्जी कन्वर्टर है बेटा। क्या है, एक एनर्जी कन्वर्टर। वो मैकेनिकल एनर्जी को डियर स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी में क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता बेटा। ध्यान रखने से मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। और अभी मतलब मैंने बताया था energy neither be created nor be destroyed. It means हम ये कह सकते हैं कि ये वाला जो फ्लोइंग जो वाटर है इसके पास में एक एबिलिटी है, ये जो फ्लोइंग जो वाटर है उसके अंदर एक एबिलिटी है क्या करने की बेटा, वर्क डन करने की। क्या वर्क डन कर रहा है बेटा, ये टरबाइन को क्या करा रहा है, रोटेट करा रहा है। जब ये फ्लोइंग वाटर या जब ये फ्लोइंग वाटर जब डियर स्टूडेंट्स जब फॉल होगा टरबाइन पर तो टरबाइन क्या करेंगी, रोटेट करेंगे। टरबाइन रोटेट करेंगी तो इट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जो फ्लोइंग वाटर है उसके पास में एक एबिलिटी है क्या करने की बेटा, टरबाइन को रोटेट करने की, जिसकी वजह से जो जनरेटर है वो क्या कर रहा है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। इट मीन्स जो, जो एबिलिटी है इस फ्लोइंग वाटर के द्वारा इस वर्क डन को करने के लिए, ठीक है, टरबाइन को रोटेट करने के लिए, ये जो एबिलिटी है डियर स्टूडेंट्स, इस एबिलिटी को हम बोलते हैं, बोलते तो एनर्जी हैं, बट इसको हम एक स्पेशल एनर्जी बोलेंगे जिसका नाम है क्या बेटा, काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं डियर स्टूडेंट्स जो डेली लाइफ के अंदर हम ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है बेटा। जैसे नेल है, मान लीजिए हमारे पास में एक वुडन बॉक्स है और यहाँ पर बेटा क्या है, एक नेल है। ठीक है बेटा, अगर हम मान लीजिए कि अगर मान लो मैं इसको किसी स्ट्राइक, अगर किसी हैमर से अगर मैं इसको स्ट्राइक, अगर किसी हैमर से इसको अगर मैं स्ट्राइक करूँ तो हैमर को जब मैं स्ट्राइक करूँगा तो हैमर के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा बेटा? एक मोशन प्रोड्यूस होगा हैमर के अंदर। जब मोशन प्रोड्यूस होगा हैमर के अंदर और जब वो इसके साथ में स्ट्राइक करेगा तो डियर स्टूडेंट ये जो नेल जो होगी ना इस वुडन ब्लॉक के अंदर क्या हो जाएगी बेटा? एंटर कर जाएगी। तो इसका मतलब क्या है कि जो मूविंग जो है वो हैमर है उसके अंदर एक एबिलिटी है क्या करने की बेटा? वर्क करने की। क्या करने की? वर्क करने की। तो ये जो एनर्जी डियर स्टूडेंट जो पजेस है, इस एनर्जी को भी हम क्या बोलेंगे बेटा? काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी की क्या डेफिनेशन है, आप लोग इस चीज़ को ध्यान से सुनेंगे जो मैं आपको लिख रहा हूँ। काइनेटिक एनर्जी की डेफिनेशन क्या है? The kinetic energy of a body, of a body is the energy, is the energy possessed by the body, by the body by virtue of its motion, by virtue of its motion. तो ध्यान रखें इस चीज़ का, जब भी कोई बॉडी मूव करती है किसी वेलोसिटी के साथ में या स्पीड के साथ में, तो डियर स्टूडेंट्स उस मूविंग बॉडी के साथ में हमेशा जो एनर्जी जो पजेस जो होगी ना वो काइनेटिक एनर्जी होगी। कौन सी एनर्जी होगी? Kinetic energy. The kinetic energy of a body is the energy possessed by the body by virtue of its motion. गुण के आधार पर, मतलब कौन सा गुण है उस, अगर किसी बॉडी के अंदर अगर मोशन का गुण है, अगर वो बॉडी मूव कर रही है तो by virtue of its motion, मतलब मूविंग जो बॉडी है वो क्या पजेस करती है बेटा? काइनेटिक एनर्जी पजेस करती है। ठीक है, अब इस काइनेटिक एनर्जी को डियर स्टूडेंट्स हम कैसे मेजरमेंट करेंगे यही मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो ध्यान रखें, सबसे पहले तो काइनेटिक एनर्जी को मेजरमेंट जो किया जाएगा वो बेटा अमाउंट ऑफ वर्क डन से मेजरमेंट किया जाएगा। किससे मेजरमेंट किया जाएगा? अमाउंट ऑफ वर्क डन से। अब वो कैसे मेजरमेंट होगा, अब आप लोग इस चीज को ध्यान सुनो। इसके दो मेथड हैं बेटा हमारे पास में। कितने मेथड हैं? दो। पहला तो ये है कि the amount of energy, the amount of work done, amount of work done in stopping, in stopping the moving body, in stopping the moving body. या दूसरा मेथड मैं बोल सकता हूं dear students, the amount of work done, the amount of work done in giving the, in giving the present velocity, in giving the present velocity to body from the state of rest, from the state of rest dear students. इन दोनों का मतलब क्या है डियर स्टूडेंट्स, इस चीज को आप ध्यान से समझने की कोशिश करें। अब मैंने पहले में लिखा था amount of work done in stopping the moving body. अगर मान लो स्टॉपिंग मतलब ये नहीं है कि वो बिल्कुल रेस्ट में आ गई है। मतलब मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान सुनो। अगर मान लो डियर स्टूडेंट्स ये कोई बॉडी मूव कर रही है बेटा, ठीक है, क्या कर रही है, मूव कर रही है, इधर डायरेक्शन के अंदर इसका मोशन है डियर स्टूडेंट्स, या हम कह सकते हैं कि वी वेलोसिटी से मूव कर रही है बेटा, ठीक है। अगर मान लो मैं इसको स्टॉप करना चाहता हूं तो just coming into the rest, अगर मैं इस मूविंग बॉडी को डियर स्टूडेंट्स अगर मैं स्टॉप करना चाहता हूं, अगर मैं इसको रोकना चाहता हूं, तो मुझे इधर डायरेक्शन में क्या लगाना पड़ेगा बेटा, एक अप्लाइड फोर्स लगाना पड़ेगा। जब मैं अप्लाइड फोर्स लगाऊंगा डियर स्टूडेंट्स, जब मैं यहाँ पर क्या लगाऊंगा बेटा, अप्लाइड फोर्स लगाऊंगा इधर डायरेक्शन के अंदर, तो डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, वो इस मूविंग बॉडी के मोशन का क्या करेगा बेटा, अपोज करेगा। क्या करेगा, अपोज करेगा। अपोज करेगा तो रेस्ट में आने से पहले जितने अमाउंट में मुझे वर्क डन करना पड़ेगा ना बेटा, वो ही वर्क डन किसकी फॉर्म में जाकर के स्टोर होगा बेटा, काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में जाकर के स्टोर होगा, ठीक है। अब जैसे मान लो कोई मान लो कोई बाइस्किल है, मूव कर रही है बेटा, ठीक है, अगर कोई बाइस्किल मूव कर रही है इधर डायरेक्शन के अंदर, मैंने ब्रेक अप्लाई करी, तो रेस्ट में लाने से पहले मैंने जितने अमाउंट में उस जितने अमाउंट में उस अप्लाइंग ब्रेक के द्वारा वर्क डन होगा, वो उस मूविंग बॉडी की क्या मेजरमेंट करेगा बेटा, काइनेटिक एनर्जी मेजरमेंट करेगा। दूसरा मेथड है डियर स्टूडेंट्स, मान लो कि ये बॉडी एट रेस्ट के अंदर है बेटा, ये बॉडी किस में है बेटा, रेस्ट के अंदर है, ठीक है। अगर मान लो इस डियर स्टूडेंट्स इस पर मैं कोई फोर्स लगा रहा हूं एफ, और ये डियर स्टूडेंट रेस्ट से इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या बेटा, जीरो है। अगर मान लो डियर स्टूडेंट्स इसको मैं इतना सफिशिएंट फोर्स लगाता हूं कि इसको मैंने क्या दे दी बेटा, गिविंग वेलोसिटी दे दी। क्या दे दी बेटा, एक वेलोसिटी गिवन कर दी। मतलब इसके अंदर मतलब कहने का मतलब क्या है कि रेस्ट से रेस्ट से रेस्ट से मैंने क्या प्रोड्यूस कर दिया इस बॉडी के अंदर बेटा, मोशन प्रोड्यूस कर दिया। तो रेस्ट से मोशन प्रोड्यूस करने के लिए उस अप्लाइड फोर्स के द्वारा जितने अमाउंट में वर्क डन किया जाएगा वो उस मूविंग बॉडी की क्या मेजरमेंट करेगा बेटा, काइनेटिक एनर्जी मेजरमेंट करेगा। क्या मेजरमेंट करेगा, काइनेटिक एनर्जी। अब मैं इसको मेजरमेंट समझाता हूं आप लोगों को किस तरीके से इसका मेजरमेंट आएगा। अब आप लोगों को ध्यान सुनेंगे, ठीक है बेटा, किस तरीके से होगा। देखो बेटा, जैसे मान लीजिए कि ये कोई सरफेस है, ठीक है बेटा, और ये है बेटा बॉडी है, ठीक है, और मैंने ये माना कि अगर मान लीजिए इस पर मैंने फोर्स लगाया एफ, एफ फोर्स लगाया बेटा, क्या लगाया? एफ फोर्स लगाया, और ये बॉडी इनिशियली क्या है बेटा? एट रेस्ट के अंदर है, एट रेस्ट। इसका मतलब इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या है बेटा? जीरो है। अब मैंने इसके अंदर इतना फोर्स लगाया कि बॉडी के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा बेटा? मोशन प्रोड्यूस होगा। और एट एनी इंस्टेंट पर, एट एनी इंस्टेंट मैंने बॉडी की वेलोसिटी मान ली बेटा कितनी, इस बॉडी की वेलोसिटी कितनी है बेटा? वी वेलोसिटी है एट एनी इंस्टेंट पर। तो एट एनी इंस्टेंट से इसकी जो पोजीशन जो चेंज जो हुई है वो डियर स्टूडेंट्स कितनी पोजीशन चेंज हुई है बेटा? एस पोजीशन चेंज हुई है। मतलब किसी भी मूविंग बॉडी, अगर हम किसी बॉडी के अगर हम पोजीशन को डिटरमाइन करते हैं तो किससे डिटरमाइन करते हैं बेटा? डिस्प्लेसमेंट से। तो उन्होंने ये इतनी डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करी या डिस्टेंस ट्रेवल करी बेटा, ठीक है। ये समझ में आया? ये कोई बॉडी है जो एट रेस्ट के अंदर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, मैंने उस पर फोर्स लगाया तो उस बॉडी के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा? मोशन प्रोड्यूस होगा, मतलब एक वेलोसिटी प्रोड्यूस होगी। तो ए से बी पर लाने पर उसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी बेटा? ए से डिस्टेंस ट्रेवल करी। तो बेटा क्या होगा, जो अमाउंट ऑफ वर्क डन होगा इस अप्लाइड फोर्स के द्वारा इस डिस्प्लेसमेंट को प्रोड्यूस करने में, जिसके कारण उस मूविंग के बॉडी के अंदर कितनी वेलोसिटी है बेटा? वी वेलोसिटी है। वो वर्क डन डियर स्टूडेंट्स क्या मेजरमेंट करेगा? काइनेटिक एनर्जी मेजरमेंट करेगा। अब मैं इस काइनेटिक एनर्जी को मेजरमेंट करूंगा तो कैसे मैंने बताया था अमाउंट ऑफ वर्क डन से होता है। तो अमाउंट ऑफ वर्क डन क्या है बेटा? Amount of work done, amount of work done है dear students W is equal to F into में क्या बेटा? एस है। W is equal to F into में एस, ठीक है। अब देखो बेटा हमारे पास में गिवन क्या क्या है, एक तो you given है और एक we given है, मतलब इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है dear student, final velocity given है। तो हमें, हमें ये चीज़ जरूर चाहिए कि हमें पता है कि काइनेटिक एनर्जी ड्यूरिंग मोशन में प्रोड्यूस होती है, तो मुझे काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन चाहिए जो उस बॉडी की, अ, मोशन को इंडिकेट करे। मोशन को कौन इंडिकेट करेगा बेटा? वेलोसिटी इंडिकेट करेगी। तो मतलब वर्क डन को मुझे वेलोसिटी की टर्म में निकालना है। तो आप लोग ध्यान सुनो जो मैं आपको बता रहा हूँ। आप लोग क्या करो, सबसे पहले इसमें यूज करो, अ, third equation of motion, using third equation of motion. Third equation of motion कैसे यूज करोगे आपको पता है क्या होता है बेटा, वी स्क्वायर माइनस में यू स्क्वायर इक्वल टू क्या बेटा, टू ए एस है। क्या है, टू ए एस है। तो वी वेलोसिटी कितनी दे रखी है बेटा, वी इनिशियल वेलोसिटी क्या दे रखी है, जीरो का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या बेटा, टू ए एस। तो आपका क्या आ गया बेटा, V square is equal to क्या आ गया बेटा हमारे पास में, टू ए एस। तो ए इज इक्वल टू आ गया बेटा हमारे पास में वी स्क्वायर अपॉन में क्या बन गया बेटा, टू एस बना। फोर्स क्या होता है, Newton second law of motion के अकॉर्डिंग में Newton second law of motion क्या कहता है बेटा? Newton second law of motion, ठीक है, कि अगर किसी बॉडी की वेलोसिटी चेंज हो रही है, क्योंकि वेलोसिटी तो चेंज हो गई, अगर किसी बॉडी की अगर वेलोसिटी चेंज हो रही है तो डियर स्टूडेंट्स वहाँ पर जो फोर्स जो लगेगा वो किसके बराबर होगा बेटा? मास इंटू में एक्सीलेशन के बराबर होगा। मैंने मान लिया इस बॉडी का मास एम है और मास कभी भी मोशन की वजह से चेंज नहीं होता, तो एफ इज इक्वल टू क्या आ गया बेटा? एम इंटू में ए। तो F is equal to M into में ए की वैल्यू क्या बेटा? वी स्क्वायर अपॉन में टू एस। ठीक है बेटा, अब आप लोग इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में इस एफ की वैल्यू रखो, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या आ गया बेटा हमारे पास में? डब्ल्यू इज इक्वल टू आ गया डियर स्टूडेंट्स, एफ की वैल्यू क्या है? एम इंटू में वी स्क्वायर अपॉन में क्या बेटा? टू एस इंटू में क्या बेटा? एस, एस से एस क्या हो गया? कैंसिल, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या आ गया बेटा? एम वी स्क्वायर अपॉन में क्या बेटा? टू। इसका मतलब ये जो वर्क डन है ये किस किस फैक्टर पर डिपेंड कर रहा है बेटा? एक तो मास पर डिपेंड कर रहा है और दूसरा डियर स्टूडेंट्स डिपेंड कर रहा है वेलोसिटी पर। ठीक है, तो ये जो अमाउंट ऑफ जो वर्क डन जो होगा डियर स्टूडेंट्स, ये इस वाली बॉडी के अंदर काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में जाकर के क्या होगा? स्टोर होगा। तो this work done, this work done is stored in the form of, in the form of kinetic energy, in the form of kinetic energy. This work done store in the form of the kinetic energy. तो क्या आएगा डियर स्टूडेंट्स? जितना अमाउंट में वर्क डन होगा उतने अमाउंट में एनर्जी पजेस होगी, क्योंकि जितनी किसी बॉडी के अंदर एबिलिटी होगी, कैपेसिटी होगी वर्क करने की, वो उतने अमाउंट में ही क्या करेगी बेटा? वर्क डन करेगी। ठीक है, क्या करेगी? Work done. तो kinetic energy K E is equal to W के बराबर, तो kinetic energy is equal to work कितना बेटा? एम वी स्क्वायर अपॉन में क्या बेटा? टू। तो काइनेटिक एनर्जी आप लोगों से कैलकुलेट करने अगर पूछे तो काइनेटिक एनर्जी आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, किससे बेटा? एम वी स्क्वायर अपॉन में टू से। तो बेसिकली ये अमाउंट ऑफ वर्क डन ही है। ये अमाउंट ऑफ वर्क डन कब है? जब हमारी कोई बॉडी रेस्ट के अंदर है, उस पर मैंने क्या लगा? फोर्स लगाया, उस बॉडी को मैं उस, उस फोर्स की वजह से मैंने उस बॉडी के अंदर मोशन प्रोड्यूस कर दिया, जिसकी वजह से उसने एट एनी इंस्टेंट पर कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी बेटा? एस डिस्टेंस ट्रेवल करी। तो ये जो वर्क डन जो आया है डियर स्टूडेंट्स, यही उस मूविंग बॉडी की क्या कहलाएगी? काइनेटिक एनर्जी कहलाएगी। क्या कहलाएगी बेटा? Kinetic energy. तो आज मैं आपको यही काइनेटिक एनर्जी बताऊंगा बेटा, तो प्लीज आप इनके नोट्स जरूर बनाएं। ठीक है, अगर किसी स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम है किसी क्वेश्चन में तो बेटा मेरे पास में व्हाट्सएप जरूर कर दें, मैं आपकी प्रॉब्लम जरूर सॉल्व करूंगा बेटा। कोशिश रहेगी कि मैं उसी टाइम पर सॉल्व करूं आपकी प्रॉब्लम्स, अगर नहीं तो मैं थोड़ा सा बाद में भी हो सकता है। ठीक है बेटा, थैंक यू।